IPL 2021 के बचे हुए मैच सितंबर से लेकर अक्टूबर तक यूएई में खेले जाएंगे. BCCI इस वक्त इसकी तैयारियों में जुटी हुई है. इस बीच क्रिकेट फैंस को सबसे ज्यादा इंतजार इस बात का है कि IPL 14 के बचे हुए मैचों का शेड्यूल कब जारी होगा. इससे पहले BCCI के उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला की ओर से बताया गया था कि IPL 2021 के बचे हुए मैच 19 सितंबर से शुरू होंगे और 15 अक्टूबर को इसका फाइनल खेला जाएगा. इसके बाद से फैंस आईपीएल के पूरे शेड्यूल का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अभी तक शेड्यूल नहीं आया है. आज हम इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि आपको भी बचे हुए मैचों के शेड्यूल का इंतजार है. तो फिर ये वीडियो आगे बढ़े उससे पहले फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें. IPL 2021 को लेकर BCCI 2 से 3 दिन में बड़ा ऐलान कर सकता है. दरअसल IPL 2021 के बचे हुए मैचों में खेलने से कई खिलाड़ियों और कुछ क्रिकेट बोर्ड ने अपने खिलाड़ियों को एनओसी देने से मना कर दिया था. BCCI लगातार विदेशी क्रिकेट बोर्ड से बात कर रहा है. माना जा रहा था कि 15 जुलाई तक ये साफ हो जाएगा कि कौन-कौन से खिलाड़ी आईपीएल में आने के लिए तैयार हैं और कौन से नहीं. ये तारीख निकल गई है. इस बीच ये बताया जा रहा है कि IPL 14 के मैचों की तारीख में फेरबदल किया जा सकता है. पता चला है कि IPL 2021 का जो फाइनल मैच 15 अक्टूबर को होना था वो शायद अब 10 अक्टूबर को खेला जाएगा. इसका मतलब ये है कि आईपीएल का पहला मैच जो 19 सितंबर को होना था वो अब 17 सितंबर से शुरू हो सकता है. साथ ही डबल हेडर मैचों की संख्या भी बढ़ सकती है. आईपीएल की तारीखों में जो हल्का सा फेरबदल हमें देखने के लिए मिल सकता है उसका कारण T20 विश्व कप 2021 है, जिसका पहला मैच 17 अक्टूबर से खेला जाना है. पेच ये भी है कि आईपीएल और T20 विश्व कप दोनों ही यूएई में होंगे. ऐसे में ICC मैच शुरू होने से काफी पहले ही तीनों स्टेडियम अपनी देखरेख में ले लेगा. अगर आईपीएल का फाइनल 15 अक्टूबर को होगा तो फिर 2 दिन में ICC इन्हें कैसे तैयार करेगा। हालांकि अच्छी बात यह है कि T20 विश्व कप में पहले क्वालिफायर राउंड होंगे जो ओमान में खेले जाएंगे. संभावना है कि BCCI दुबई के स्टेडियम को छोड़कर बाकी 2 स्टेडियम यानी शारजा और अबू धाबी ICC को पहले ही दे दे. BCCI की योजना है कि आईपीएल के क्वालिफायर, एलिमिनेटर और फाइनल मैच एक ही स्टेडियम यानी दुबई में खेले जाएं। हालांकि अभी भी पक्के तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन माना जा रहा है कि 2 से 3 दिन में पूरा शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा ताकि पता चल सके कि किस तारीख को किन 2 टीमों के बीच मैच होना है. तो जैसे ही शेड्यूल जारी होगा हम आपके लिए जरूर लेकर आएंगे. इसका वीडियो आपको तत्काल मिले इसके लिए आपको करना होगा हमारे चैनल NN Sports को सब्सक्राइब। जाते जाते आपको याद दिला दें कि इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।